हाई गाईज माई नेम इस इला एंड वेलकम बाक टू हर फावे हम सभी को अपने घर में अपने रूम में सबसे जादा कमफर्ट मिलता है और हम उसी के एकॉर्डिंग अपनी सारे चीजे और गिनाइज करते हैं ठीक उसी तरह जो हमारे घर के एजट फामिली मेंबर्स हैं चाहे वो हमारे पेरिंस हो या ग्रांड पेरिंस हो उनको भी अपने रूम में वही कमफर्ट मिलना चाहिए और यह हमारी रिस्पॉनसिबिलिटी है कि हम उनको वह कमफर्ट दे तो आज की वीडियो में हम ऐसी ही कुछ टिप्स के बार में बात करने वाले हैं और इसके इलावा भी कुछ बहुत ज़रूरी टिप्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ सो लेट्स केट स्टार्टेट ये मेरे ग्रांट फादर का रूम है इसमें अटाश बात्रूम है सबसे पहले मैंने बेट पर एक नापकिन रखा है और यहाँ पर मैंने एक एमरजेंसी बेल रखी है और अब हम देखेंगे कि हम इनकी बेट साइट टेबल कैसे ओगनाईज कर सकता है आप ध्यान रखिए कि बेट साइट टेबल के एज़ेज एकदम स्मूध हो वो इस तरह से शाप नहीं होने चाहिए आप बेट साइट टेबल पर उनके लिए एक फोन जरूर रखें फिर आप उनके इंट्रेस के एक और्डिंग कुछ बुक्स रख सकते हैं यहाँ पर आप उनके स्पेक्स रख सकते हैं फिर यहाँ मैंने एक बास्किट में उनके जरूरत का कुछ समान रखा है मैंने यहाँ बदाम रखे हैं आप उनकी पसंद का कोई भी स्नाक रख सकते हैं पानी की बॉटल और यह एक नाइट लांप इस लांप को आप एजिली चार्ज कर सकते हैं और इसमें टच सेंजिटिव बटन है इस बास्किट में मैंने यह पेन रिलीफ ओईल रखा है कफ सिरफ थोड़ी से सौफ और एलाइची आई ड्रॉप्स डाइजेस्टिफ टाबलेट चंडुबाम और यह कुछ उनके रेगुलर मेडिसिन्स है यहाँ नीचे उनके लिए नियूस पेपर रखा है और यह एक्यूप्रेशर रोलर इस तरह से वो बहुत कमफर्टेबली सब चीज यूज़ यूज़ कर पाएंगे और वो एजी लिए आपको बुला भी सकता है उनके फोन में स्पीड डायल में अपने कॉन्टाक्ट नंबर सेफ करके रखिये उनके रूम में एक नाइट लांप ज़रूर होना चाहिए उनके रूम में जनरली, हीटर्स, या कूलर्स, या टेबल फैन हो सकते हैं पर ध्यान रहे कि किसी का भी वायर ऐसे लूज नहीं होना चाहिए आपने हमारी साइट टेबल ओर्गनाइजिंग वीडियो में ये केबल ओर्गनाइजर ज़रूर देखे होंगे आप यहां भी इनको यूज कीजिए और कोई भी वायर लूज ना रहने दें आप ध्यान रखें कि बैट से बातरूम तक रास्ता एकदम साफ होना चाहिए ताकि बीच में कोई भी चीज ना अटके उनके बातरूम में अगर 9 वाले टाप ना होकर लिवर वाले टाप हो तो उनके लिए ज़्यादा कमफर्टेबल होगा इसके इलावा आप ध्यान रखें कि उनके पास आंटिस्लिप स्लिपर्स और वाकिंग स्टिक हो उनके लिए स्पेक्स का हमेशा एक एक एक्स्ट्रा पेर रखें ताकि अगर एक टूट भी जाए तो ठीक होने तक वो दूसरा यूज कर सके उनकी एमरजेंसी मेडिसिन्स और कंटाक नंबर्स हमेशा हैंडी रखें आप बात्रूम में उनके कन्वीनेंटली नहाने के लिए एक उजा पट्रा भी रख सकता है आप अगर सर्च करेंगे तो आपको एल्डरली प्रड़क्स के लिए बहुत अच्छी वेबसाइट्स मिलेंगी जैसे की एल्डर इस पर आपको मिलेगा रिस्ट पैन की फॉर्म में एक उलाम यहां आपको बात्रूम और बेड्रूम के लिए पैनिक उलाम भी मिलेगा आमेजॉन पर भी काफी अच्छे प्रड़क्स हैं यह फॉर्निचर के शाप एजस से बचने के लिए रबर गार्ड्स है बात्रूम के लिए ग्राबबा यह पिल्ट के इस ओर्गनाइजर है पिल्ट रिमाइंडर अलाम के साथ वेरी उसफुल और यह मैंगिफाइंग ग्लास विद लाइट इन सभी प्रड़क्स के लिंक अगर आपको यह वीडियो कैसे लगी बिकॉस दिस वीडियो वस रेली स्पेशल तो मी अगर आपकी पास भी कुछ टिप्स है तो आप प्लीज आपको कमेंट सेक्शन में बताइए सो दर बाकी विएवस भी वह देख सके अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो ज़रू मेंबर्स के यह कामा सकती है तो उनके साथ भी ज़रूर शेयर कर दिये बाकी अपडेट्स के लिए आप हमको इंस्टाग्राम और फेस्बुक पर भी फॉलो कर सकते हैं स्टे ट्यून और सी यू सून अट हर फैब वे बाई